दिल्ली के Jantar Mantar पर धरना दे रहे पहलवानों और पुलिस के बीच बुधवार देर रात झड़प हो गई। कुछ पहलवानों को चोटें आई हैं। झड़प के बाद विनेश और साक्षी रोने लगी। इस हाथापाई के बाद आज Bajrang Punia ने कहा है कि हम अपने मेडल्स भारत सरकार को लौटा देंगे। बॉक्सर विजेंदर सिंह ने कहा है कि अब ये लड़ाई लंबी चलेगी। तो क्या है पूरी खबर, देखते हैं इस रिपोर्ट में। इंसाफ की मांग कर रही देश की बेटियों के साथ सरकार और पुलिस की ज्यादतियां बढ़ती ही जा रही है। तेईस अप्रैल से Jantar Mantar पर खिलाड़ी भारतीय कुश्ती संघ महासंघ के अध्यक्ष और बीजेपी सांसद के खिलाफ गिरफ्तारी की मांग को लेकर धरना दे रही हैं। पहलवानों के धरने का आज बारहवां दिन है। बीती रात पहलवानों और पुलिस के बीच झड़प हो गई थी। पहलवानों का आरोप है कि बारिश की वजह से उन्होंने बिस्तर मंगवाए थे। पुलिस ने धरना स्थल पर पहुंचने से पहले ही रोक दिया। इसी दौरान पुलिस और प्रदर्शनकारियों के बीच धक्का मुक्की हो गई। खबरों के मुताबिक दुष्यंत फोगाट समेत दो पहलवानों को चोटें आई हैं। वहीं Jantar Mantar पहुंचे आम आदमी पार्टी विधायक सोमनाथ भारती को पुलिस ने हिरासत में ले लिया है। बाद में उनको छोड़ दिया गया। इस घटना के बाद Jantar Mantar पर सुरक्षा और भी ज्यादा बढ़ा दी गई है। पहलवान Bajrang Punia का आरोप है कि पुलिसकर्मियों ने प्रदर्शनकारी महिला पहलवानों को गालियां दी और उनके साथ मारपीट भी की। उन्होंने कहा कि हमें पूरे देश के समर्थन की जरूरत है, सभी को दिल्ली आना चाहिए। पुलिस हमारे खिलाफ बल प्रयोग कर रही है, महिलाओं को गाली दे रही है और बृजभूषण के खिलाफ कुछ नहीं कर रही है। वहीं देर रात मीडिया से बात करते हुए पहलवान Vinesh Phogat और साक्षी मलिक रो पड़ी। उन्होंने कहा कि क्या हमने ये दिन देखने के लिए देश के लिए पदक जीते हैं? हमने अपना खाना भी नहीं खाया है। क्या पुरुषों को महिलाओं के साथ दुर्व्यवहार करने का अधिकार है? ये पुलिस वाले बंदूकें पकड़े हुए हैं, वे हमें मार सकते हैं। कहाँ है महिला पुलिस अधिकारी? पुरुष अधिकारी हमें ऐसे कैसे धकेल सकते हैं? हम अपराधी नहीं हैं। नशे में धुत पुलिस अधिकारी ने मेरे भाई को मारा। इस बीच पहलवानों के समर्थन में Jantar Mantar पर राष्ट्रीय लोकदल के अध्यक्ष जयंत चौधरी के साथ साथ आम आदमी पार्टी के कई नेता पहुंचे, मगर पुलिस ने पहलवानों के पास नहीं जाने दिया। पुलिस ने पहलवानों के धरना स्थल को सील कर दिया है। दूसरी ओर पहलवानों ने देशवासियों से समर्थन देने के लिए Jantar Mantar आने की अपील की है। DB Live ki report.